नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है 25 नवंबर 2020 और यहाँ पे 26 नवंबर 2020 के लिए यानी कि एक्सपायरी डे के लिए, गुरुवार के लिए, थर्सडे के लिए निफ्टी के फार्मा और निफ्टी के IT stock के एनालिसिस करेंगे। देखेंगे कौन सा फार्मा स्टॉक, कौन सा IT stock दोस्तों अब किस लेवल पे खड़ा है, कहाँ सपोर्ट और कहाँ रजिस्टेंस ले रहा है। वीडियो और एनालिसिस पसंद आए जरूर लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए, साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए। 1500 के नीचे शॉर्ट करना है, मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, 1500 के नीचे शॉर्ट करना है। 1510, 1500 ये सब लेवल के नीचे आप अजंता फार्मा को शॉर्ट करिए 1480 के टारगेट के लिए। अगर बाय करना होगा कल अजंता फार्मा को तो मैं बता दूं कि 1540 के ऊपर बाय करना पड़ेगा, फिर 1600 के टारगेट के लिए। अरबिंदो फार्मा अपना इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल से जोड़ आ गया ऊपर, जैसा कि कल मैंने बोला था कि 900 के ऊपर अगर ये निकलेगा तो एक अच्छा आठ सौ नब्बे पंचानवे के ऊपर निकलेगा तो एक अच्छा पोजीशन बनेगा। वहीं से रिजेक्शन आया है, उस लेवल को वो ब्रेक नहीं कर पाया। कल इंपॉर्टेंट सपोर्ट अगर ये 845 को नीचे ब्रेक करता है, सेल कर दीजिएगा 830 के टारगेट के लिए। बायोकॉन की बात करते हैं तो जब तक 440 के ऊपर क्लोज नहीं करे कोई मामला सेट नहीं होगा। 440 के ऊपर निकलने के बाद एक टारगेट 460 का बनेगा, सेल करेंगे 415 के नीचे, टारगेट 410 से लेकर 405 इंट्राडे में भी आपको बायोकॉन में मिल सकता है। कैडिला हेल्थ केयर 440, इसका भी वही लेवल है, चार फोर फोर्टी के ऊपर निकलने के बाद 460 का टारगेट दिखाएगा, 415 के नीचे निकलेगा, सेल करेंगे 400 तक का टारगेट भी मिल सकता है। सिप्ला अगेन 760, 760 बार बार 760 के ऊपर निकलने के बाद सिप्ला 780 से लेकर 800 तक का टारगेट देगा। नीचे एक सपोर्ट है 720 रुपए का, इसके ऊपर जब तक रहेगा ठीक है, 720 के नीचे आने के बाद डायरेक्ट ये 700 का टारगेट इंट्राडे में आपको दिखाएगा। डिवीज लैब आज देखिए अब दो दिन से कंटिन्यू डाउन में आ रहा है, एक सपोर्ट है 3420 रुपए का, अगर उसको ब्रेक करेगा देन 3400 और 3350 तक का भी लेवल आपको दिखा सकता है। कल एक्सपायरी है तो बाउंस भी हो सकता है, अगर ये 3500 के ऊपर निकलेगा फिर बाय साइड जाएगा 3550 के टारगेट के लिए। डॉक्टर रेड्डी की बात कर लें तो डॉक्टर रेड्डी में जो ट्रेंड खत्म हुआ वापस देखिए 5000 के ऊपर, 5000 के ऊपर अगर वो निकलेगा तभी ट्रेंड बनेगा, नहीं तो नहीं बन सकता है फिलहाल। ग्लेनमार्क फार्मा, ग्लेनमार्क फार्मा पे एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का जो ना ब्रेक डाउन हुआ है। अगर आप ध्यान से ग्लेनमार्क फार्मा को देखेंगे तो मैं देख पा रहा था कि इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन का एक ब्रेक डाउन हो गया है। हालांकि मैंने सिलेक्शन रखा है इंट्राडे वाले स्टॉक्स में भी, तो कल अगर इसके वापस नीचे निकलता है चार सौ पैंसठ, तिरसठ, बासठ ये सबको लेवल ब्रेक करता है तो एक बार ये 445 को टेस्ट करने आ सकता है। लुपिन तो 900 के ऊपर, उसके पहले तो बाय ही नहीं करना है, 900 के ऊपर निकलेगा तभी बाय करेंगे, टारगेट लगभग लगभग आपको मिलेगा 920 तक का। पिरामल यानी पीएल की बात कर ले, पीएल 200 डीएमए के पास ही ट्रेड कर रहा है अपने आप को, तो अभी बिल्कुल नियर में है। यहाँ से अगर बाउंस करता है तो बहुत अच्छा तरीके से भागेगा, यानी 1420 को फिर से ब्रेक करता है तो 1460 से 1500 तक का टारगेट दिखा सकता है अपसाइड में।
स्ट्राइस फार्मा यानी स्टार की बात करें, देखिए गिरावट के बावजूद ये एक्चुअली ऊपर में रहा, लेकिन अब इसके पास इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है। कल मैंने कहा था 735 के ऊपर बनेंगे, 735 के ऊपर गया तो सही, पॉजिटिव भी हुआ, 745 तक का हाई लगा, लेकिन रेजिस्टेंस है ये इसी जगह पे रिजेक्ट हुआ है कई बार 765 के आसपास में। इसके ऊपर निकले तब ज़्यादा अच्छा रहेगा, 800 तक का टारगेट मिलेगा। सन फार्मा गिर गया वापस, नहीं होल्ड कर पाता है 520 को, ये होल्ड ही नहीं कर पाता। 520, 530 ये सब लेवल ना इसके बहुत ही मतलब खतरनाक लेवल हो गया। तो ये सब लेवल के ऊपर जब निकले ना तो 550 तक का टारगेट, 60 तक का टारगेट आराम से मिलेगा। टोरेंट फार्मा नीचे सेल करेंगे 2550 के नीचे, टारगेट 2450 का, बाय करेंगे 2650 के ऊपर, टारगेट 2750 का। वोकट फार्मा देखिए आ गया ना, उस लेवल को गैप फिल कर दिया। 385 के नीचे निकलने के बाद वोकट फार्मा 370 तक के भी लेवल आपको दिखा सकता है। तो दोस्तों ये था निफ्टी के फार्मा स्टॉक्स पे मेरा व्यू। अब जरा IT stocks को लगाते हैं और देखते हैं कौन सा IT stock किस लेवल पे है। बिरला सॉफ्ट, बिरला सॉफ्ट में 200 के टारगेट मिला, लेकिन अब 200 के ऊपर क्लोज करेगा तब 210 का टारगेट मिलेगा। अभी कुछ हाथ नहीं लगाइए। कोफोर्ज ठीक ठाक आ गया, नया पोजीशन 2500 के ऊपर बनेगा 2600 के टारगेट के लिए। एचसीएल टेक्नोलॉजी की बात करें, एचसीएल टेक्नोलॉजी में पोजीशन बनाना है तो 875 के ऊपर बनाइए 900 के टारगेट के लिए। अभी एचसीएल टेक्नोलॉजी में जान नहीं है, 810 के नीचे सेल हो जाएगा, 800 का टारगेट इंट्राडे में मिलेगा। इन्फोसिस है 1160, 1155 ये सब लेवल है, 60 ज़्यादा बेहतर होगा, 60 के ऊपर निकलेगा देन 1200 तक का टारगेट आपको दिखा सकता है एस इन्फोसिस। और नीचे इसको एक देखिए ट्रेंड लाइन का सपोर्ट भी, अगर आप ऐसे देखते हैं तो ट्रेंड लाइन का सपोर्ट है, और इसी लेवल को आप अगर ऐसे मिलाते हैं तो एक ट्रायंगल पैटर्न भी बनता है। तो नीचे 1100 के नीचे कमजोर हो जाएगा, सेल करेंगे टारगेट लगभग लगभग आपको फिर 1080 तक का भी मिल सकता है। जस्ट डायल 500 या 600 के नीचे आप सेल करिए, पाँच सौ अंठानवे नहीं 600 के नीचे ही ठीक रहेगा, 600 के नीचे सेल करिएगा 580 का टारगेट मिल सकता है। एलटीआई देखिए जितना तीन दिन में बढ़ा सारा टारगेट डन किया पोजिशनल, और उसके बाद एक ही दिन में सारा खत्म। कल वापस से अगर 3050 को ब्रेक करता है फिर सेल करेंगे 2950 के टारगेट के लिए। माइंडट्री सेम कंडीशन, नहीं होल्ड कर पा रहा है 1400 के लेवल को, 1400 के ऊपर अगर टिक जाता है तो अच्छी बात है, नहीं तो छोड़ दीजिए। और नीचे कल 1370 ब्रेक करता है तो सेल करिए 1350 के टारगेट के लिए माइंडट्री। एम्फासिस 1355 60 के ऊपर निकलने के बाद 1400 का टारगेट। टीसीएस की बात करते हैं, टीसीएस 2720 के ऊपर भी नहीं होल्ड कर पाता है, 2720, 2750 ये सब लेवल है इसके इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जोन। अगर ये जोन को ब्रेक कर दे 2750 तब 2800 तक का एक टारगेट टीसीएस भी दिखाएगा। टाटा इलेक्सी की बात करता हूँ दोस्तों, लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए आपको टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना होगा। टाटा इलेक्सी देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से फ्लैग में फंसा हुआ था, उस फ्लैग का ब्रेकडाउन हुआ है नीचे 1520 के नीचे कल निकलेगा, सेल करेंगे 1500 के टारगेट के लिए। टेक महिंद्रा जब तक 890 को ब्रेक नहीं करे कोई बाय का पोजीशन नहीं बनाना है टेक महिंद्रा में। और विप्रो वापस होल्ड नहीं कर पा रहा है, लेकिन याद रखिए 360 के ऊपर जैसे जाएगा 400 तक के लिए वैलिड कर सकता है अपने आप को विप्रो, तो नज़र रखेंगे विप्रो पे। सेल करेंगे तीन सौ उनचास के नीचे, 48 के नीचे, टारगेट 340 का इंट्राडे में मिल सकता है।
तो दोस्तों ये निफ्टी के फार्मा और IT पे मेरा अपना व्यू है। अगर वीडियो एनालिसिस पसंद है लाइक कीजिए, फीडबैक दीजिए और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करिए लाइव मार्केट में कॉल प्राप्त करने के लिए। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।